हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में कुछ अच्छा कर रहे होंगे। इंजीनियर्स, जब भी हम bridge की बात करते हैं, bridge मींस आप माइनर bridge को देख लीजिए या फिर आप मेजर bridge को देख लीजिए और किसी ऐसे bridge को देख लीजिए जो आपका आरसीसी गर्डर वाला bridge हो या फिर आपका पीएससी गर्डर वाला bridge हो या फिर आपका सेगमेंटल बॉक्स गर्डर वाला bridge हो, तो उसमें आप bearings के बारे में सुन रहे होते हैं। Bearings bridge में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो जनाब आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं कि ये bearing क्या होती है, bearing को हम क्यों प्रोवाइड करते हैं, उसका क्या फंक्शन होता है, जो आपकी bearing प्रोवाइड की जाती है उसकी detail को हम ड्राइंग में कैसे पढ़ते हैं कि जो हमारा प्रोजेक्ट है उसमें कौन सी bearing आएगी, उसकी क्या detail होगी और हम अपने पूरे प्रोजेक्ट में कितनी bearings प्रोवाइड करेंगे। ये सारी चीज़ें आज आपको अपने सेशन में सीखने को मिल रही होंगी। तो इंजीनियर्स, मैं हूं Sandeep Singh, professional estimation and billing engineer, और आप सभी इंजीनियर्स के लिए कॉर्पोरेट ट्रेनर। इंजीनियर्स, मैं आप सभी का reinforce training institute for civil engineers के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूं। तो आप बने रहिए हमारे साथ और हम करते हैं अपने सेशन को स्टार्ट। आप इस वीडियो को पूरा देखिए तो आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिल रही होंगी। इंजीनियर्स, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, आपको मेजर bridge के प्रोजेक्ट का ड्राइंग दिख रहा होगा और मैं आपको bearing की detail में लेके चलता हूं ताकि आपको पता चलेगा कि इस मेजर bridge के प्रोजेक्ट में आपको bearing कहां पे आएगी और कौन सी bearing हम यूज करते हैं। लेकिन उसके पहले हम ये समझ लेते हैं कि आपकी bearing क्या होती है। Bearing आपका जो पेडेस्टल बनते हैं, पियर कैप के ऊपर जो पेडेस्टल बनते हैं, अबटमेंट कैप के ऊपर जो पेडेस्टल बनते हैं, उसके ऊपर हम अपनी bearing को फिक्स करते हैं। मार्केट में डिफरेंट डिफरेंट टाइप की bearings आती हैं और जो हमारा bearing है उसके ऊपर आपकी गर्डर को प्लेस किया जाता है। जितने भी आपके गर्डर वाले bridge बनते हैं, भले ही वो आपका आरसीसी का गर्डर हो या फिर आपके पीएससी के गर्डर हो या फिर आपके बॉक्स गर्डर हो, सभी गर्डर आपके bearing के ऊपर ही प्लेस किए जाते हैं। तो bearing का क्या फंक्शन है? जैसे आपकी जो बाइक होती है, बाइक में जो सॉकर का काम होता है लोड ऑब्जर्व करना, उसी तरह से जो हमारा bridge होता है उसमें bearing का सेम काम है। जो bridge में आपका लोड आ रहा है, bridge के ऊपर से जो आपके व्हीकल पास हो रहे हैं उसका जो सडन इंपैक्ट लोड आ रहा है उसको ऑब्जर्व करने का जो काम है वो हमारा किसका है, bearing का। Bridge के ऊपर से जो व्हीकल पास होते हैं उसकी वजह से आपके गर्डर्स में, आपके bridges में जो आपका लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में मूवमेंट हो रहा है, जो आपकी ट्रांसवर्स डायरेक्शन में जो मूवमेंट हो रहा है, उसको फिक्स करने के लिए, उसको काउंटर करने के लिए हम लोग bearing प्रोवाइड कर रहे होते हैं। और डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की bearings होती हैं, जैसे आपका elastomeric bearing हो गया, आपका जियोडेटिक bearing हो गया, तो वो आपको ड्राइंग में मिल जाएगा। मैं आपको ड्राइंग में लेके चलता हूँ ताकि आप वहाँ पे चीज़ें detail में समझ पाएँ। ये आप देखेंगे अबटमेंट का क्रॉस सेक्शन देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि किस तरह से चीज़ें आपको दी जाती हैं। तो इंजीनियर्स, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं ये क्या है, हमारा अबटमेंट है और इस अबटमेंट के ऊपर हम लोग क्या बना रहे हैं, पेडेस्टल बना रहे हैं। तो ये हमारा क्या है, पेडेस्टल है। इस तरह से हमारे पेडेस्टल आएंगे और इस पेडेस्टल के ऊपर जो आप पिंक पिंक वाला पोर्शन देख रहे हैं वो हमारा क्या है, bearing है। उसको हम क्या बोल रहे हैं, bearing बोल रहे हैं। ये हमारा क्या है, आपका bearing है। इस पोर्शन को जो आप देख पा रहे हैं ये हमारा क्या है, bearing है।
ये देखेंगे, ये आपको bearing दे रखा है। तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से आपका पेडेस्टल के ऊपर आपकी bearings आती हैं। और सेम चीज़ें आप पियर कैप के ऊपर भी देखेंगे। ये देखेंगे नीचे आपको पियर कैप दे रखा है, जो कि हम पियर के ऊपर कंस्ट्रक्ट करते हैं। ये हमारा क्या है, पियर कैप है, ये आपका पियर है और इसके ऊपर ये हमारा इस तरह से पियर कैप आ रहा है, ये हमारा पियर कैप आएगा। और इसके ऊपर से हम क्या प्रोवाइड कर रहे हैं, ये आपके पेडेस्टल आ रहा है। ये हमारे क्या है, पेडेस्टल है। देखिए, और इस पेडेस्टल के ऊपर हम लोग क्या कर रहे हैं, अपनी bearing को फिक्स कर रहे हैं। ये देखिए, इस तरह से हमारी bearing फिक्स हो गई है, जो कि गर्डर के लॉन्गिट्यूडनल और ट्रांसवर्स मूवमेंट को होल्ड करके रखता है, उसको फिक्स करता है। ये देखिए, तो इस तरह से आपकी ये तीन bearing आ रही है, क्योंकि आपका तीन गर्डर है। अब मुद्दे की बात है, अगर इसको आप ओवरऑल देखेंगे तो किस तरह से चीज़ें होंगी, थोड़ा सा और हम डिटेल में चलते हैं ताकि चीज़ें आप अच्छे से समझ पाएँ। आगे चलेंगे तो आपको पता चलेगा कि इसमें हम कौन सा bearing यूज कर रहे हैं। ये देखेंगे आप यहाँ पे, ये आपको अबटमेंट कैप का डिटेल दे रखा है, तो यहाँ पे आप ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। ये आपको क्या दे रखा है, ये आपका अबटमेंट कैप है और इसके नीचे ये आपका अबटमेंट बन रहा है और इसके ऊपर ये इस तरह से हमारा क्या बनेगा, पेडेस्टल बनेगा। ये देखेंगे, ये हमारा पेडेस्टल बनेगा और इस पेडेस्टल के ऊपर आप देखेंगे हम ये इस तरह से bearing फिक्स कर रहे हैं। ये हमने इस तरह से ये bearing फिक्स किया हुआ। ये आप देखेंगे जो ये क्रॉस का निशान बना हुआ है, ये हमारा क्या है, bearing है। ये हमारा bearing है। कौन से bearing हम यूज़ कर रहे हैं, हम यहाँ पे elastomeric bearing यूज़ कर रहे हैं। आप देख सकते हैं जो हमारा पेडेस्टल है 580 बाई 800 मिलीमीटर का और 345 मिलीमीटर डेप्थ का, उसके ऊपर हमारा elastomeric bearing हम फिक्स कर रहे हैं। बहुत सारी bearings होती हैं, लेकिन मोस्टली bridges में आप देखेंगे हम elastomeric bearing ही यूज़ करते हैं, क्योंकि आपका इकोनॉमिकल भी है और आपका इफिशियंट भी है। अब इस bearing के ऊपर आपका जो गर्डर है उसको हम फिक्स करेंगे, तो इस तरह से ये आपका जो गर्डर है उसको फिक्स कर दिया जाएगा। ये देखेंगे इस तरह से आपके गर्डर को फिक्स कर दिया जाएगा। तो चीज़ें कुछ इस तरह से होती हैं। अब मैं आपको बताऊं तो होता क्या है कि जो आपका एक गर्डर है वो आपकी दो bearing के ऊपर प्लेस होता है, दो bearing के ऊपर फिक्स होता है, या फिर आप बोलें कि एक गर्डर को प्लेस करने के लिए हमें दो bearing लगती है, एक लेफ्ट साइड में और एक राइट साइड में। आप इस तरह से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से चीज़ें प्लेस होती हैं। मैं आपको एक पूरा डायग्राम बना के दिखाता हूँ, आप देखेंगे तो आपको अच्छे से चीज़ें समझ में आएंगी किस तरह से चीज़ें होती हैं। सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं, अबटमेंट बना रहे हैं। तो ये देखेंगे हमने यहाँ पे इस तरह से अबटमेंट बना लिया है और यहाँ पे हम इस तरह से ये पियर बना रहे हैं। तो इस तरह से ये हमारा पियर आ जाएगा, जस्ट फॉर एग्जाम्पल के लिए, ताकि चीज़ें आप फील कर पाएँ, समझ पाएँ। ये हमारा इस तरह से पियर आ गया है। तो राइट, ये हमारा अबटमेंट बनके तैयार हो गया है, ये हमारा पियर बनके तैयार हो गया है। अब इसके ऊपर हम लोग क्या करेंगे, इसके ऊपर आप देखेंगे तो इस तरह से आपका अबटमेंट कैप बनेगा। ये हम इसके ऊपर ये इस तरह से अबटमेंट कैप बना देंगे और इसके ऊपर से ये हमारा इस तरह से ये पियर कैप बन जाएगा, जस्ट फॉर एग्जाम्पल। अब इसके ऊपर हमारे क्या बनेंगे, पेडेस्टल बनेंगे। इसके ऊपर हम क्या बनाएंगे, पेडेस्टल को बनाएंगे। तो इस देखेंगे इस तरह से हम इसके ऊपर क्या बनाते हैं, पेडेस्टल बनाते हैं।
तो इस तरह से आपके ये इसके ऊपर पेडस्टल आ जाएंगे। ये क्या है, आपके अबटमेंट के पेडस्टल हैं। और ये हमारे क्या है, पियर के पेडस्टल बन जाएंगे। ये हमने पियर के पेडस्टल बना दिए। आप चीज़ों को समझिए, फील करिए कि इस तरह से चीज़ें होती हैं। तो ये हमारा पियर का पेडस्टल बन गया और इसके ऊपर हम अपनी क्या करेंगे, bearing को फिक्स करेंगे। इसके ऊपर हम क्या करने वाले हैं, bearing को फिक्स करने वाले हैं। तो इस तरह से हमने क्या किया है, अपनी bearing को फिक्स कर दिया है। ये अबटमेंट के ऊपर हमने bearing फिक्स कर दी है, ये देखेंगे ये हमारा अबटमेंट के ऊपर bearing फिक्स हो गया है। अब इस bearing के ऊपर जो हमारा गर्डर है उसको प्लेस किया जाएगा। तो इस तरह से हम इस bearing के ऊपर अपने गर्डर को प्लेस करेंगे, ये देखेंगे आप इस तरह से ये हमारा गर्डर प्लेस किया जाएगा। ये पहला गर्डर है, ये दूसरा गर्डर है। थोड़ा मिसमैच हो गया, समझ लीजिए, भावनाओं को समझिए। तो यहाँ पे देखेंगे इस तरह से हमने अपने गर्डर को प्लेस कर दिया है और इसके ऊपर से हमारा जो डेक स्लैब है वो कास्ट कर दिया जाएगा। इस तरह से इसके ऊपर से ही हमारा डेक स्लैब कास्ट कर दिया जाएगा, तो आपका bridge बनके तैयार हो जाएगा। अब यहाँ पे समझने वाली बात यह है कि एक गर्डर को प्लेस करने के लिए हमें कितनी bearing लगती है, दो bearing लगती है, ये ध्यान रखना है। ये हमारा पहला bearing है और ये हमारा क्या है, दूसरा bearing है। तो इसके अकॉर्डिंग आप निकाल सकते हैं कि आपके पूरे प्रोजेक्ट में कितनी bearing लगेंगी। अगर एक गर्डर में दो bearing लग रही हैं, आपके प्रोजेक्ट में जितने गर्डर हैं उससे मल्टीप्लाई कर लीजिए तो आपकी नंबर ऑफ bearings निकल आएंगी, जो कि मार्केट में डायरेक्टली अवेलेबल हैं, आप उनको परचेस कर सकते हैं। Bearing का जो मेजरमेंट होता है वो आपका नंबर्स में होता है कि हम कितनी bearing यूज कर रहे हैं। तो आप निकाल लीजिए आपके प्रोजेक्ट में कितनी लग रही है, उसके हिसाब से आप परचेस कर सकते हैं। और उसका जो आइटम होता है वो भी आपका नंबर्स में ही बनता है। तो एक गर्डर को सपोर्ट करने के लिए आपकी दो bearing लगेंगी। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इस प्रोजेक्ट में कितनी bearing लगेंगी। तो सबसे पहले हम ये देख लें कि इस प्रोजेक्ट के एक स्पान में कितने गर्डर आ रहे हैं। तो यहाँ पे देखेंगे आपको इस प्रोजेक्ट के स्पान का detail दे रखा है। ये देखेंगे इस प्रोजेक्ट का एक स्पान का यहाँ पे detail दे रखा है। ये इस प्रोजेक्ट के एक स्पान का कंप्लीट detail है, ये देखेंगे आप। तो इसमें आप ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। ये हमारा इस तरह से एक गर्डर ये आ रहा है, दूसरा गर्डर हमारा ये आ रहा है और तीसरा गर्डर ये आ रहा है। तो हम एक स्पान में क्या कर रहे हैं, आपके तीन गर्डर प्रोवाइड कर रहे हैं और उसके ऊपर से ये हमारा डेक स्लैब कास्ट हो जाएगा। इस तरह से हमारा ये डेक स्लैब कास्ट हो जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो हमारा ये मेजर bridge है जिस पे हम डिस्कशन कर रहे हैं, उसके एक स्पान में आपके तीन मेन गर्डर आ रहे हैं। कितने मेन गर्डर आ रहे हैं? तीन मेन गर्डर आ रहे हैं। ये आपका क्या है, फर्स्ट है, इसके नीचे ये आपका सेकेंड आएगा जो कि मिड में आ रहा है, और ये थर्ड आएगा आपको। ये तीन मेन गर्डर हैं आपके। इसको हम क्या बोल रहे हैं, मेन लॉन्गिट्यूडनल गर्डर। तो इस तरह से हम इसमें तीन मेन लॉन्गिट्यूडनल गर्डर प्रोवाइड कर रहे हैं और इस गर्डर के नीचे आपकी इस तरह से bearing प्रोवाइड की जाएंगी, आप देख सकते हैं। इस गर्डर के नीचे इस तरह से आपकी bearing प्रोवाइड की जाएंगी। ये देखेंगे इस तरह से आपकी bearings आएंगी।
आपको अच्छे से पता है कि एक गर्डर को सपोर्ट करने के लिए हम दो bearing प्रोवाइड करते हैं। तो सबसे पहले आपकी bearings ही प्रोवाइड की जाएंगी पेडेस्टल के ऊपर और उसके बाद हम अपने गर्डर को प्लेस करेंगे। वो तो मैंने समझाने के लिए यहाँ पे ऊपर से बना दिया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक स्पान में आपके तीन गर्डर आ रहे हैं। अब आप इस प्रोजेक्ट के प्लान में जाके, मेन एलिवेशन में जाके देख सकते हैं कि आपके कितने स्पान हैं और उसके हिसाब से आप एक कैलकुलेशन कर सकते हैं कि आपके कितने गर्डर आएंगे। एक स्पान में कितने गर्डर हैं आपके, तीन गर्डर हैं। और इस bridge में टोटल कितने स्पान है वो आप इस bridge के मेन एलिवेशन प्लान में जाके देख सकते हैं। ये इस bridge का क्या है, मेन प्लान है और एलिवेशन है। ये देखेंगे ये इस bridge का क्या है, मेन प्लान एलिवेशन है। तो आप इसमें देख सकते हैं कि आपके कितने स्पान आ रहे हैं। ये देखेंगे यहाँ से bridge हमारा स्टार्ट हो रहा है, ये हमारा क्या है, अबटमेंट ए वन है। यहाँ पर जाके हमारा bridge खत्म हो रहा है, ये हमारा क्या है, अबटमेंट ए टू है। और उसके बीच में ये आपके पियर्स आ रहे हैं। ये आपका पियर पी वन है, ये आपका पियर पी टू है और पियर पी थ्री है और ये आपका पियर पी फोर है, ये आपका पियर पी फाइव है और ये आपका पियर पी सिक्स है। जो स्पान होता है वो आपका पियर टू पियर या फिर अबटमेंट से लेके पियर तक होता है। तो ये देखेंगे इस तरह से इसमें ये स्पान आ जाएंगे। ये हमारा पहला स्पान है। अगर आप इसको एलिवेशन में देखने की कोशिश करेंगे तो ये हमारा पहला स्पान है, ये हमें दूसरा स्पान दे रखा है और ये हमें तीसरा स्पान दे रखा है, ये आपका चौथा स्पान है और ये आपको पांचवा स्पान दे रखा है और इसके बाद देखेंगे ये आपको छठा स्पान दे रखा है और इसके बाद ये आपको सातवां स्पान दे रखा है। इस तरह से इसमें आपको कितने स्पान मिलेंगे, आपको सेवन स्पान मिलेंगे। आप देख सकते हैं ये आपका फर्स्ट है, ये आपको सेकंड दे रखा है, ये आपका थर्ड है, ये आपका फोर्थ है, ये आपका फिफ्थ है, ये आपका सिक्स है और ये आपका सेवन है। टोटल आपको यहाँ पे सेवन स्पान दे रखे हैं। आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, ये आपका एलिवेशन में है, आप प्लान में भी देख सकते हैं। आपका फर्स्ट स्पान है, ये आपका सेकंड स्पान है, ये थर्ड है, ये आपका फोर्थ है, ये फिफ्थ है, ये सिक्स है और ये सेवन है। टोटल इस प्रोजेक्ट में आपको सेवन स्पान दे रखे हैं और आपका एक स्पान में कितना गर्डर आ रहा है, आपके तीन गर्डर आ रहे हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं टोटल स्पान आपके कितने हैं, टोटल स्पान आपका कितना है इस प्रोजेक्ट में, सेवन स्पान है। और एक स्पान में कितना आपका गर्डर आता है, अगर आप एक स्पान देखेंगे तो उसमें आपके तीन गर्डर आ रहे हैं, थ्री मेन गर्डर हैं। एक स्पान में कितने, थ्री मेन गर्डर हैं। तो यहाँ से आप टोटल गर्डर निकाल सकते हैं। टोटल क्वांटिटी ऑफ गर्डर कितना हो जाएगा, एक स्पान में तीन है, हमारे सेवन स्पान है तो ये कितने हो जाएंगे, ट्वेंटी वन गर्डर हो जाएंगे। तो ये हमारे ट्वेंटी वन गर्डर हो गए। तो टोटल आपकी bearings कितनी हो जाएंगी, टोटल क्वांटिटी ऑफ bearings.
जैसा कि मैंने आपको बताया था कि एक गर्डर को सपोर्ट करने के लिए आपकी दो bearing लगती है, एक स्टार्टिंग में और आपकी एक एंड में। तो एक गर्डर में आपकी दो bearing लग रही हैं, हमारे टोटल कितने गर्डर हैं, 21 गर्डर हैं। तो यहाँ से आप निकाल सकते हैं कि टोटल आपकी bearing कितनी लगेंगी। यहाँ से जो टोटल bearing आएंगी वो आपकी कितनी आएंगी, 42 आएंगी। तो इस तरह से आप देख सकते हैं, पूरी कैलकुलेशंस हमने यहाँ पे जस्टिफाई कर ली है। ये देखेंगे इस प्रोजेक्ट में आपकी टोटल bearing कितनी आएंगी, आपकी टोटल bearing आपकी आएंगी 42, ये देखेंगे आप। तो इस तरह से आप समझ सकते हैं कि जब आपके बड़े-बड़े जो मेजर bridge होते हैं, पाँच पाँच छः छः स्पान, सात सात स्पान के, साठ साठ सत्तर सत्तर मीटर स्पान के जो आपके bridge होते हैं, उसमें हम bearing की कैलकुलेशन कैसे करते हैं। बहुत ही सिंपल फंडामेंटल है। एक गर्डर में आपकी दो bearing लगती हैं, आप टोटल गर्डर निकालिए। इस bridge में आपके सेवन स्पान है बारह मीटर के, जो आपकी सामने bridge देख पा रहे हैं इसके स्क्रीन में, उसमें आपके बारह मीटर के सेवन स्पान है और एक स्पान में आपके तीन गर्डर आ रहे हैं। तो सेवन स्पान में कितने हो जाएंगे, ट्वेंटी वन गर्डर हो जाएंगे और एक गर्डर में दो bearing लगती हैं, तो टोटल कितनी bearing हो जाएंगी आपकी, ट्वेंटी वन इंटू टू आपकी फोर्टी टू bearing हो जाएंगी। तो जो हमारा ये मेजर bridge का प्रोजेक्ट है, तो इस प्रोजेक्ट में आपकी 82 elastomeric bearing लगेंगी। तो इस तरह से हम इसका कैलकुलेशन कर लेते हैं और इसकी जो आइटम बनती है as per MoRTH ministry of road and transport highway, वो आपकी नंबर्स में बनती है और bearing डायरेक्टली मार्केट में अवेलेबल होती है, आप जाके परचेज कर सकते हैं। इंजीनियर्स, यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल Reinforce सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। तो इसी तरह से आपको क्वालिटी कंटेंट मिलता रहेगा। Thank you so much, till then keep learning and keep exploring.